सिस्टम को दीमक की तरहा खाने वाले माफियाओं के इलाज की करम में मुझफवर नगर प्लिस और प्रश्वासनिक अधिकारियों ने हिस्टरी शीटर गोकश पर बड़ी कारियवाई की है डिमकी आदेश के बाद पुलिस की मौझूदगी में राजसुय विभाग की तीम ने चर्थावल में गैंगिस्टर एक्ट के तहट गोकश की करीब 45 लाग की संपत्ति को सीज़ कर दिया है श्रीमान वरिष्ट पुलिस अधिक्षक जनपद मुझफर नगर मोधय के निर्देशन में अपराधियों पर कारवाई का अभियान लगातार जारी है इसी क्रम में फाना चर्थावल चेतर के शातिर गोकश नसीम और गसीटा जिसके खिलाफ लगबग दो दरजन मुकदमे अलग-अलग ठानों में पंजीकरित है यह एक शातिर किस्म का गोकस है इसके खिलाफ गेंगिस्ट्र की कार्यवाई की गई थी धारा दो बटे तीन गेंगिस्ट्रेक्ट के तहट इसके खिलाफ मुकदमे पंजीकरित किया गया था और इस मुकदमे की विवेचना के दोरान चाउदा एक सेक्षन के तहर लगबग 45 लाख रुपए की प्रोपर्टी को कुर्ग करने के लिए माननीय डियम मौदय से रिक्वेश्ट की गई थी माननीय डियम मौदय के आदेश के क्रम में आज थाना चर्थावल पुलिस द्वारा प्रशाशन के साथ जाकर मोके पे पहुँच कर नसीम उर्ष गसीटा की लगबग 45 लाख रुपए की संपती को कुर्ग किया गया है और इस मुकदमे में अन्य अभ्यूक्तों की खिलाब भी उनकी प्रोपर्टी को घंगाला जा रहा है और सभी अभ्यूक्तों की खिलाब जो भी अवेद शुरोत से कमाई हुई प्रोपर्टी होगी उसको कुर्ग किया जाएगा